अनकेडमी होगा आईपियल 2020 का सरकारी पार्टनर 2022 तक का हुआ मौाहिदा इंग्लेंड में बारिश और क्रिकेट को अलग करना मुश्किल पांच माईने बाद कोहली ने थामा बल्ला, रोहित और बुम्रा ने भी आजमाए हाथ ताजा तरीन खेल की खबरों के साथ इस पोई स्टोरी की जानिब से नाजरीन को शफी का सलाम पहुंचे खबरों का सीजिला शुरू करने से पहले नाजरीन आप से दरफास थे हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाए आप तक हम पहुंचें सबसे चलिए अनेकेडमी होगा आईपियल 2020 का सरकारी पार्टनर 2022 तक का हुआ मौाहिदा एजुकेशन टेक्नोलोजी अनेकेडमी 2022 तक के लिए इंडियन प्रिवियर लीग आईपियल का सरकारी पार्टनर बन गया है 2022-2022 तक सरकारी पार्टनर के रूट में मकर्रर करते हुए काफी खुश है इंगलेंड में बारिश और क्रिकेट को अलग करना मुश्किल इंगलेंड की जमीन पर बारिश और क्रिकेट को अलग करना बेहद मुश्किल है पहला T20 मुकाबला मौसन की वज़ा से खराब हो गया इंगलेंड और पाकिस्तान के बीच तीन T20 मुकाबलों की सीरीज का पहला मैच बारिश की वज़ा से रुख गया आधे मैच में टॉम बैटन काफी अटेकिंग नजर आए अब उनका अगला मुकाबला इतवार के रोज खेला जाएगा पांच महीने बाद कोहली ने थामा बला रोहित और बुमरा ने भी आजमाए हाथ कुरोना वारिस महामारी के बीच हिंदुस्तानी क्रिकेटर लंबे वक्त के बाद क्रिकेट के मैदान में उतर गए है दूसरे खिलाडियों के साथ पहली बार नेट प्रेक्टिस के लिए उतरे तेज गेन बास जस्वित बुमरा ने ज़्यादा स्पीट से गेन डाल कर रिदम हासिल करने की कोशिश की अब चलते हैं फुटबॉल के मैदान की तरफ हस्पानवी मीडिया की रिपोर्ट के मताबिक लियोनल मेसी पीर को बारसलोना की ट्रेनिंग में शरीक नहीं होंगे हस्पानवी मीडिया की रिपोर्ट के मताबिक लियोनल मेसी इतवार के रोज प्री सीजन के लिए कुरोना वारिस टेस्ट नहीं कराएंगे और ना ही पीड के रोज ट्रेनिंग कैम्प में जाएंगे उन्होंने एक हफ़ते पहले ही इस बात का ऐलान कर दिया था कि वो बारसलोना को छोड़ना चाहते हैं FA Community Shield में अरसनेल ने लिवरपुल को पेनाल्टी शूट आउट में हराया अरसनेल ने लिवरपुल को 5-4 से पेनाल्टी शूट आउट में हरा कर FA Community Shield अपने नाम की दोनों टीमों ने मैच खत्म होने तक एक एक गोल करके ड्रॉख खेला जिसके बाद पेनाल्टी शूट आउट में अरसनेल ने 5-4 के स्कोर से ये मैच जीत लिया हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको स्पोर्ट्स नियूस की सारी अपडेट्स मिलती रहें आज के लिए बस एतना ही अब दीजिया में इजाज़त और अपना खयाल रखिए